नमस्कार मैं हुसेहार राय और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन लाइज और आप सभी का स्वागत है जना सवरूर। बहले ही लोग भूत और बुरी आत्माओं की कहानियों पर यकीन नहीं करते हैं लेकिन आज के समय में ऐसी कई सारी पैरानॉर्मल एक्टिविटिस होती हैं जिसे देखने और सुने के बात लोगों का भूतों पर जादा यकीन हो जाता है और वो उन चीजों से ज़रने लगते हैं ऐसी ही कई सारी जगा है जो हम आपको आज बताएंगे ऐसी हम आपको आज खानपूर में कई सारी जगा है जिसके बारे में बताएंगे जहां पर ऐसी पैरानॉर्मल एक्टिविटिस और भूतों को लेकर कई सारी चीज़े होती है जिस वज़से का भी हो चीज़ी जरा हैं और रात में लोगों का शिकार करते हैं तो चलिए आपको बताते हैं कि कौन-कौन से जगह है कानपूर में जहां पर ऐसे वाइसे सारी चीज़े होती है पहला कानपूर का जन्राप्लेस जादा मशहूर है यह प्लेस रेतनलाल में मौझू है अगर आपको रीयल लाइफ मे इस प्लेज के बारे में कहानी है कि कुछ दोस्त यहां घूमने आये थे इस दोरान वहां लोग एक जगह पर बैट गए तबीप पीछे से आवाज आई यहां से जल्दी भाग जाओ यह जगह भूतिया है यहां रात को छोड़िये दिन में ही स्थानिय लोग जाने से डरते हैं जो भी लोग यहां से गुजरते हैं उन्हें भूत पकड़ लेते हैं कई लोग तो भूतों का शिकार भी हुए हैं सिविल लाइन्स ग्रेव यार्ट के बारे में कहा जाता है रातों में यहां से गुजरने वाले लोगों को भूत दिखाई देते हैं और डरामनी आवाजे भी आती है आए दिन यहां पर कई सारे दुर्गटनाएं होती है शाम होते ही यहां लोग जाने से कतराते हैं कानपुर का गंगा बैराज यह तीसरा जगा कानपुर का गंगा बैराज पर कई बार लोगों ने भूत देखा है दिन यहां बूरी आत्माय गूमती है नजर आती है अगर आपको भूत पर देखना हो तो रात को यहां आ जाईए यहां पर आपको सफेद सारी पैने महिला दि पिशान करती हैं। पिशान के लिए इतना ही ऐसे ही खबरों के लिए और ऐसे ही कहानियों के लिए देखते रहे नेक्स्ट टाइम लाइए।